साथियों, एक महत्वपूर्ण बात आप सभी के साथ साझा करना चाहूँगा। कोई भी अगर आपको कॉल, कोई भी अगर आपको मैसेज आ रहा है जिसमें कहा जा रहा है या फिर क्लेम किया जा रहा है कि हम socialbiku से बोल रहे हैं या फिर socialbiku की टीम से बोल रहे हैं और आपका कोई प्रॉब्लम है या आपका कोई यूएएन किसी भी प्रकार का कोई EPFO साइट से या पेंशन से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन है, तो ये डिटेल्स साझा करें। ऐसे कुछ लोगों को कॉल प्राप्त हो सकते हैं। तो मैं आप सभी को अलर्ट करना चाहूँगा कि socialbiku किसी भी प्रकार से किसी भी को कोई कॉल नहीं करता है, ना ही कोई इन्फॉर्मेशन आपसे ली जाती है। इस चीज़ को आप समझिएगा, ये महत्वपूर्ण अलर्ट है हर प्रकार के Pensioners और हर प्रकार के सब्सक्राइबर्स के लिए। कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम है आपके EPF से रिलेटेड या PF से रिलेटेड या पेंशन से रिलेटेड, तो आपको बता दें कि ये सिर्फ और सिर्फ ठीक किया जा सकता है ऑथेंटिकेट EPFO जो सपोर्ट है, यानी जो उनका हेल्प सेंटर्स है, जो EPFO का कार्यालय है, उनके ज़रिए ही कोई भी चीज़ें मॉडिफिकेशन EPFO के पोर्टल में या फिर EPF के पेंशन से रिलेटेड या फिर किसी भी प्रकार से कोई भी सपोर्ट जो है आपको किसी भी चैनल के ज़रिए, सिर्फ socialbiku की बात नहीं कर रहा हूँ, कोई भी नहीं कर सकता। अगर आपको कोई कॉल आ रही है, किसी भी चैनल का नाम लिया जा रहा है, तो आप इस चीज़ से अलर्ट रहें और अपना डिटेल जो है, पर्सनल डिटेल बिल्कुल भी साझा ना करें, क्योंकि यह संभव ही नहीं है कि socialbiku या फिर कोई भी यूट्यूब चैनल जो भी रन कर रहे हैं वो आप तक सिर्फ इन्फॉर्मेशन साझा कर सकते हैं, ना कि और किसी प्रकार से आपके सपोर्ट कर सकते हैं। कोई इन्फॉर्मेशन होगा वो आप तक पहुंचा सकते हैं और कोई भी मॉडिफिकेशन होगा वो सिर्फ और सिर्फ EPFO के ऑथेंटिकेट सेंटर के ज़रिए ही इस मॉडिफाई किया जा सकता है, चेंज किया जा सकता है। इन्फॉर्मेशन आपको दी जा सकती है कि ये चीज़ें ऐसे होंगी, इस चीज़ में ऐसा ऐसा करना होगा, ये चीज़ें आपको ऐसे ऐसे अपलोड करना है, लेकिन एक्चुअल जो चीज़ें होंगी, जो चेंजेस होंगी, वो सिर्फ EPFO के ज़रिए ही किया जा सकता है, किसी भी चैनल के ज़रिए नहीं किया जा सकता है। चैनल सिर्फ आपको सिर्फ इन्फॉर्मेशन देने का काम करते हैं, जो कि आपके साथ प्रोवाइड कराते हैं। जो भी चाहे यूट्यूब के कई सारे चैनल्स हैं जो कि पेंशन के ऊपर और भी बहुत प्रकार के EPF के ऊपर और PF के ऊपर वीडियोस बनाते रहते हैं, तो उन सब चीज़ों से आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं। लेकिन कोई भी किसी भी प्रकार का आपका कॉल आए या आपसे कोई डिटेल मांग रहा है, कोई आपका एटीएम वगैरह कुछ भी पिन वगैरह मांग रहा है, तो आप इन सब चीज़ों को बिल्कुल भी ना शेयर करें। अगर आप शेयर करते हो तो ये आपकी खुद की जिम्मेदारी होगी, क्योंकि अल्टीमेटली चैनल कभी भी कोई भी यूट्यूब चैनल आपसे कॉल करके या फिर किसी भी प्रकार से कोई आपको इन्फॉर्मेशन नहीं लेता है और ना ही socialbiku आपसे किसी प्रकार का कोई इन्फॉर्मेशन लेता है। तो इस तरह के अगर कॉल आपको, इस तरह के अगर मैसेज आ रहा है, तो इन सब चीज़ों से आप सचेत हो जाएँ, बिल्कुल अलर्ट हो जाएँ। कोई भी हम कोई इन्फॉर्मेशन ना आपसे लेते हैं, ना कोई भी आपकी डिटेल्स लेते हैं और ना किसी प्रकार से कोई भी हम चेंजेस कर सकते हैं, चाहे कोई भी चैनल हो EPF के पोर्टल में या किसी प्रकार से अन्य प्रकार से जो भी चेंजेस, जो भी मॉडिफिकेशन, जो भी कुछ आपका समस्या है उसको समाधान सिर्फ ऑथेंटिकेट्स EPF पोर्टल्स या EPF जो हेल्प सेंटर्स हैं उनके ज़रिए ही किया जा सकता है, जो ऑथराइज्ड है, और सिर्फ वही आपका इन सब चीज़ों के मामले में बहुत अच्छी तरह से मदद कर सकते हैं। तो कोई भी अपना इन्फॉर्मेशन, निजी जानकारी बिल्कुल भी किसी के साथ ना साझा करें। ये एक अलर्ट है ये हर किसी के लिए एक अलर्ट है और ये महत्वपूर्ण अलर्ट है जो कि आप सभी इस पर गौर फरमाएं। कोई भी इंफॉर्मेशन आ रही है तो आप बिल्कुल भी उसको इग्नोर करें। कोई भी कॉल आ रही है इस तरह से तो उसको आप डायरेक्टली कट कर दें और सीधे सीधे आप मना करें। ये काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी था। कोई भी अपना निजी जानकारी बिल्कुल भी कतई ना साझा करें। आज के समय में ये इन्फॉर्मेशन देने का पर्पज़ यही है दोस्तों, क्योंकि काफ़ी स्कैम्स बढ़ रहे हैं, काफ़ी प्रकार की धांधलियाँ, कई लोगों के अकाउंट से पैसे गायब हो रहे हैं, कई तरह की इस तरह की चीज़ें गायब हो रही हैं। आज के समाज में साइबर सिक्योरिटी एक साइबर समस्या, एक थ्रेट बना हुआ है आज के समय में। तो इस तरह से मैं समझता हूँ कि सभी को अलर्ट करना काफ़ी ज़रूरी था और इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, ताकि हर किसी के पास ये मैसेज पहुँच सके और हर कोई इस तरह से जानकारी से अवेयर रह सके। चाहे वो चूँकि यूथ जो है, जो आज के समय की यूथ आ रहा है, उनको तो इस चीज़ों के बारे में जानकारी, लेकिन हमारे कुछ सब्सक्राइबर्स होते हैं या फिर आप बोल सकते हो जो लोग थोड़े हमारे बुजुर्ग लोग हैं, उन लोगों तक कई बार अपनी जानकारियाँ साझा करते हैं। इस वजह से उनको ऐसी समस्याएं देखने को मिलती है कि उनके अकाउंट से पैसे चले जाते हैं या फिर उनके अकाउंट से, क्योंकि साइबर इस समय क्राइम बहुत ज़्यादा चल रहा है, लोगों के अकाउंट से पैसे निकाले जा रहे हैं मैसेज के ज़रिए, कॉल के ज़रिए, लोगों से एटीएम का पिन वगैरह सब कुछ मांग के जो जो क्रिमिनल्स हैं, जो वो लोग इस तरह के धांधलियाँ करें। तो इस सब चीज़ों से आप अलर्ट रहें, अपनी जानकारी बिल्कुल भी ना साझा करें। आज के इस वीडियो में इतना ही। आशा करते हैं जानकारी पसंद आई होगी। राय comment में दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। धन्यवाद आप सभी का।